अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे रवे की kheer और suhaliyaan. तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले अब हम रवे की kheer बना के तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए अब हम एक भगोने में ghee ऐड कर लेंगे, फ्लेम ऑन कर लेंगे। चार tablespoon ghee ऐड करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटे हुए काजू और बादाम। काजू और बादाम का हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। चार tablespoon rava ऐड करेंगे। अब रवा ऐड करने के बाद में अब हम इसको भून लेंगे। बादामी कलर आ जाना रवे का जब तक हम ये भून लेंगे। तो ये देखिए रवे का जो कलर है वो अब चेंज हो गया। तो अब हम इसके अंदर गरम किया हुआ दूध ऐड कर लेंगे एक लीटर। अच्छे से मिला लेंगे। अब हम दूध ऐड करने के बाद में गरम दूध ऐड करने के बाद में अब हम ये पका लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। तो चम्मच से हम इस तरह से हिलाते भी जाएंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना बने। तीन से चार मिनट तक रवे को पका लेने के बाद में अब हम इसमें शक्कर ऐड कर लेंगे। ये है एक टीस्पून इलायची पाउडर और 250 ग्राम शक्कर ऐड करेंगे। शक्कर ऐड करने के बाद में अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसको पका लेंगे पाँच मिनट के लिए मीडियम हीट पे। पाँच मिनट तक अच्छे से पका लेने के बाद में अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। रवे की kheer बिल्कुल रेडी है अब सर्व करने के लिए। kheer बन के तैयार हो जाने के बाद में अब हम suhaliyaan बना के तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। Suhali बनाने के लिए लेंगे हम एक कप रवा, एक कप maida, आधा टीस्पून नमक, दो tablespoon cooking oil. अच्छे से मिला लेंगे। अब अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और आटे को गूंद लेंगे। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके गूंद लेंगे इस तरह से। तो आटे को हम ज़्यादा पतला भी नहीं और ज़्यादा हार्ड भी नहीं, बिल्कुल मीडियम ही गूंद लेंगे। जिस तरह से हम रोटी डालने के लिए आटे को भिगाते बिल्कुल उसी तरह से भिगा लेंगे ये। इस तरह से अच्छे से गूंदते जाएंगे। आटा गूंदे जाने के बाद में हम बिल्कुल थोड़ा सा cooking oil डालेंगे इस तरह से आटे के ऊपर। फिर से इसको गूंद लेंगे पाँच मिनट के लिए। अब ये आटा अच्छे से गूंदे गया तो अब हम इसको रख देंगे लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक्कन से कवर करके। पंद्रह से बीस मिनट के बाद में हम इसके पेड़े बना लेंगे। इस तरह से रोल कर लेंगे और इसके बाद में हम इसके पेड़े काट लेंगे इस तरह से। तो सारे पेड़े हम बिल्कुल इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम पेड़ों को बेलेंगे तो थोड़ा सा सूखे आटे में डस्ट करेंगे और इसके बाद में इसको बेलेंगे तो बेलने में आसानी होगी। इस तरह से अगर हम करेंगे तो इस तरह से पतले बेलेंगे हम। तो अब हम बिल्कुल इसी तरह से सारे सुहालियों को बना के तैयार कर लेंगे। अब ये फ्राई करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो अब हम एक फ्राइंग पैन में cooking oil ऐड कर लेंगे। ऑयल को मीडियम हीट पे गरम करेंगे। ऑयल जब मीडियम हीट पे गरम हो जाएगा, अब हम सुहालियों को फ्राई करने के लिए डालेंगे ऑयल में इस तरह से। और ये फ्राई करेंगे हम मीडियम हीट पे। इसके साइड्स भी चेंज करेंगे हम।
अब ये suhaliyaan अच्छे से फ्राई हो गए तो अब हम इसको निकाल लेंगे। बाकी के सुहालियों को भी हम बिल्कुल इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। मीडियम हीट पे फ्राई करेंगे और फ्राई होने के दरमियान इसके भी साइड चेंज करते जाएंगे। इसका कलर अच्छे से चेंज हो जाना जब तक ये फ्राई कर लेना है। Suhaliyaan फ्राई हो जाने के बाद में अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे। तो ये देखिए kheer और suhaliyaan बिल्कुल रेडी है अब सर्व करने के लिए। तो इस तरह से हम इसको सर्व करेंगे। तो आप लोग भी kheer और सुहालियों की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए। और अगर ये रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।